नमस्कार सर, एक और नई वीडियो में आप सभी का फिर से स्वागत है, जो कि आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आ चुके हैं एक बने हुए मकान की जानकारी। ये मकान आपको Uttar Pradesh Mein ही देखने को मिल जाएगा, तो अगर आप खरीदना चाहते हैं तो खरीद सकते हैं। पूरी डिटेल आपको इसी वीडियो में मिल जाएगी और वीडियो के आगे ही आपको मोबाइल नंबर मिल जाएगा और इसी वीडियो में आपको मोबाइल नंबर दे दिया जाएगा। तो वीडियो को लाइक नहीं की तो लाइक करें। चैनल पे अगर आपने हमारे आए हैं नए तो वीडियो के नीचे आपको लाल कलर सब्सक्राइब लिखा दिखाई दे रहा है, इस पर आपको टिक करके ऑल पे सिलेक्ट कर लें ताकि जो हमारी आने वाली वीडियो की जानकारी होगी वो सबसे पहले आपको मिल जाएगी। जो कि आपके ही लोकेशन के पास बने हुए मकान की जानकारी होगी तब भी आपको सबसे पहले वहाँ पे आपको मिल जाएगी। तो बात कर लेते हैं इस मकान के बारे में जो कि आपको वीडियो में ही दिखाया जा रहा है। ये मकान बिका हुआ है और ये काफ़ी अच्छे लोकेशन पे मकान आपको देखने को मिल जाता है। तो सबसे पहले इस मकान के बारे में हम आपको बताएंगे कि ये मकान आपको कितने स्क्वायर फुट में आपको ये मकान देखने को मिल जाता है। तो ये बना हुआ मकान आपको 1200 स्क्वायर फुट में आपको ये बना हुआ मकान देखने को मिल जाता है और इस मकान के अंदर आपको काफ़ी अच्छी अच्छी सुविधाएं देखने को मिल जाती हैं। जैसा कि इस मकान के अंदर 3 कमरे आपको मिल जाएंगे, latrine, bathroom, dining area hall, kitchen, ये सारी सुविधाएं आपको इस मकान के अंदर देखने को मिल जाती हैं। बात कर लेते हैं फ्रंट साइड में रास्ते की, तो इस मकान के जस्ट साइड से आपको जो रास्ता मिलेगा ये आपको डामर रोड मिल जाता है और ये डामर रोड आपको 10 फीट का रास्ता देखने को मिल जाता है, जो कि गाड़ी बहुत ही आसानी से यहाँ तक आप ला सकते हैं। मार्केट की बात कर लेते हैं तो मार्केट मैंने सभी वीडियो में बता देता हूँ और कुछ लोग करते हैं कि मार्केट हमको बता दीजिए, तो मैं इस सभी वीडियो में आपको मार्केट की जानकारी मिल जाती है। तो मार्केट यहाँ से आपको जो मिलेगा ये आपको सिर्फ 200 मीटर की दूरी पर चल के आपको बड़ा सा मार्केट देखने को मिल जाता है। हाईवे की बात कर लेते हैं तो हाईवे रोड आपको सिर्फ 2 किलोमीटर की दूरी पर चल के आपको हाईवे रास्ता देखने को मिल जाता है। पेट्रोल पंप की बात कर लेते हैं तो पेट्रोल पंप भी आपको 4 किलोमीटर की दूरी पर चल के आपको पेट्रोल पंप देखने को मिल जाती है। और मैं ये बता देता हूँ कि ये मकान आपको किस मालिक के नाम से ये बना हुआ मकान देखने को मिल जाता है। इस मालिक का नाम है संजय कुमार और ये मकान आपको संजय कुमार के ही नाम से देखने को मिल जाता है। बात कर लेते हैं इस मालिक की कास्ट की, तो ये मकान के जो मालिक हैं इस मालिक की कास्ट है यस्सी, जो कि आपको मालिक की कास्ट से किसी भी प्रकार का लेना देना नहीं है। अगर आप इसे खरीदना चाहते हैं तो खरीद सकते हैं।
पूरी डिटेल आपको मैंने बता ही दिया इस मकान के बारे में, और हम आपको इस मकान की थोड़ी डिटेल दे देते हैं। यहाँ पे आपको कौन कौन सी सुविधाएं देखने को मिल जाती हैं। यहाँ पे आपको जो मिलेगा ये आपको मिल जाता है वॉशरूम और लैट्रिन भी इसे कह सकते हैं। इसके जस्ट साइड से आपको लैट्रिन भी देखने को मिल जाएगी। लैट्रिन हम आपको भी दिखा देते हैं। यहाँ पे आपको जो मिलेगा ये आपको मेन बेडरूम मिल जाता है और यहाँ पे आपको मिल जाता है डाइनिंग एरिया हॉल, जो कि इसमें पंखा भी लगा हुआ है, लेकिन पंखा इसमें उतार लिया गया है। ये खाली आपको मकान मिलेगा और ये पुराना मकान है, आप देख सकते हैं वीडियो में आपको दिखाया गया है। ये पुराना मकान आपको देखने को मिल जाता है और ये आपको मिल जाता है गैलरी, और ये गैलरी एक कमरे से आपको देखने को मिल जाती है। इस गैलरी के जैसे पास जाएंगे तो आपको एक कमरा देखने को मिलेगा और ये कमरा काफ़ी अच्छे लुक के साथ आपको ये भी कमरा देखने को मिल जाता है। तो काफ़ी पुराना ये मकान है और इसलिए आपको ये बहुत ही कम कीमत में दिया जा रहा है। और यहाँ पे हम आपको किचन भी दिखा देते हैं कि किचन यहाँ पे आपको किस तरह देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको जो मिलेगा ये आपको किचन देखने को मिलेगा और किचन काफ़ी अच्छा क्वालिटी का आपको देखने को मिल जाता है। जैसा इसकी कीमत है वैसा ये मकान आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको जो मिलेगा ये आपको किचन मिल जाता है। किचन के जस्ट साइड से आपको ये लैट्रिन देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आपको किचन भी आपको देखने को मिल जाएगा और ये किचन काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको स्नान करने का सारा कुछ मिल जाएगा और हम आपको मकान के आगे का व्यू भी दिखा देते हैं कि आगे का व्यू यहाँ पे आपको किस प्रकार का दिखेगा। तो यहाँ पे गाइस आप देख सकते हैं। और यहाँ पे जो आपको मैंने जानकारी दी है, दोनों तरफ आपको मकान के रास्ते देखने को मिलेंगे। एक तरफ आपको डामर रोड, एक तरफ आपको इंटरलॉकिंग देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे आपको जो मिलेगा ये आपको मिल जाता है गाड़ी पार्किंग, यहाँ पे आप खड़ी कर सकते हैं। जीने के नीचे आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पे आपको डाइनिंग एरिया हॉल भी देखने को मिल जाता है। तो सारी डिटेल आपको मैंने इस वीडियो के माध्यम से आप तक पहुँचाया है। और हम आपको वाटर लेवल की जानकारी दे देते हैं कि अगर आप समरसेबल या बोरवेल या नल या पानी से अन्य चीज़ें यहाँ पे आप लगवाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं। यहाँ पे आपको जो प्रेजेंट टाइम मिल रहा है पानी, ये एक टंकी के थ्रू आ रहा है और ये टंकी आपको 24 घंटे यहाँ पे पानी आपको देखने को मिल जाता है। और अगर आप भी यहाँ पे अपन पर्सनल कुछ लगवाना चाहते हैं पानी से रिलेटेड, तो यहाँ पे आपको 250 फुट पे आपको पानी मिल जाता है। मकान का कीमत एक बार फिर से हम आपको बता देते हैं। ये पुराना हुआ मकान आपको मिलेगा सिर्फ 2 लाख रुपए में, आप इस मकान को बाय कर सकते हैं।
अच्छी सिटी में आपको ये मकान मिलेगा सिर्फ 2 लाख रुपए में। तो अगर आप खरीदना चाहते हैं तो खरीद सकते हैं। और ये मकान पुराना भी है, मैंने आपको जानकारी सारी दे दिया है। तो खरीदना चाहते हैं तो इसका हम आपको करेक्ट लोकेशन भी बता देते हैं कि ये आपको मकान किस ज़िले में देखने को मिल जाता है। बात कर लेते हैं ज़िला, तो यहाँ पे ज़िला है लखनऊ और लखनऊ से लगभग आपको 20 किलोमीटर की दूरी चल के आपको मिल जाता है। इस ज़िले की जो तहसील लगती है, इस तहसील का नाम है बक्सी का तालाब और यहीं पे आपको एक मिल जाता है गांव जिसका नाम है राजापुर और यही गांव के पास आपको ये बना हुआ मकान देखने को मिल जाता है। स्टेट की बात कर लेते हैं तो वो मकान स्टेट Uttar Pradesh Mein आपको मिल जाएगा। तो अगर आप इस लोकेशन को छोड़कर किसी दूसरे लोकेशन पे बने हुए मकान की जानकारी पाना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे आपको एक कमेंट बॉक्स मिल जाता है, इसमें आप मुझसे कमेंट करके बता सकते हैं कि आप कहाँ पे मकान खरीदना चाहते हैं, किस शहर में खरीदना चाहते हैं, किस लोकेशन पे खरीदना चाहते हैं, सारी डिटेल आप मुझसे कमेंट करके बता सकते हैं। तो मालिक का मोबाइल नंबर हम आपको बता देते हैं, अधिक जानकारी के लिए नंबर पे कॉल कर सकते हैं। तो नंबर है 7124089441। ये मैंने आपको मालिक का मोबाइल नंबर दे दिया है। अधिक जानकारी के लिए आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं और पूरी डिटेल आप इस घर बैठे मालिक से संपर्क कर सकते हैं और इस मकान को खरीद सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो वीडियो के नीचे आपको सब्सक्राइब लिखा दिखाई दे रहा है और रेड कलर से, इस पर आपको क्लिक करके ऑल पे सिलेक्ट कर ले ताकि जो हमारी आने वाली वीडियो होगी वो सबसे पहले आपको मिल जाएगी। तो हमें दीजिए इजाज़त, एक और वीडियो में आपसे कल फिर मुलाकात होगी। Bye bye.